जय श्री राम प्रेमी भक्तों, व्यक्ति के कंगाल होने के केवल दस कारण होते हैं, इनको जान लीजिए, आप कभी कंगाल नहीं होंगे। नंबर एक, घर में जो गंदगी रखते हैं, उनके घर में हमेशा कंगाली ही रहती है। नंबर दो, जो सूर्य अस्त होने के समय सो जाते हैं, उनके घर में वास्तव में ही कंगाली रहती है। नंबर तीन, जो सूर्य अस्त होने के समय व्यभिचार करते हैं, उनके घर में हमेशा गरीबी रहती है। नंबर चार, जो सूर्य अस्त होने के समय, शाम के समय दीपक वगैरह नहीं जलाते हैं, पूजा पाठ नहीं करते हैं, उनके यहाँ गरीबी रहती ही है। और नंबर पाँच, जो दिन में एक बार भी सुबह या शाम हवन सामग्री के साथ या दीपक के साथ पूजा पाठ नहीं करते हैं, उनके यहाँ भी गरीबी रहती है। नंबर छः, जो दूसरों से ईर्ष्या करते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, इसके पास ये है, ऐसे व्यक्ति हमेशा कंगाल रहते हैं। और सातवां है, जो दूसरों को देख कर के जलते हैं, ऐसा नहीं सोचते हैं कि जो मुझे परमात्मा ने दिया है वह मेरे अपने कर्मों का फल है, तो उसमें संतोष नहीं रखते हैं। अगर संतोष रखते हैं तो उन्हें गरीबी नहीं आती है। और आठवां है, जो शुद्ध भोजन अपने घर में बनाते हैं, शुद्ध भोजन के साथ साथ और भगवान का भजन करते समय, भगवान का मन में चिंतन करते समय बनाते हैं, उनके यहाँ कभी गरीबी नहीं आती है। नौवां है, जिनके यहाँ मांस मदिरा पान नहीं होता है, उनके यहाँ कभी गरीबी नहीं आती है। जिनके यहाँ मांस मदिरा पान होता है, उनके यहाँ हमेशा कंगाली बनी ही रहती है। और दसवां है, जो जिनके यहाँ बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, उनकी जो सेवा नहीं करते हैं, उनके यहाँ वास्तव में गरीबी आती है। इसमें कोई संदेह नहीं है। ये इस तरह के कारण हैं कि अगर इन कारणों को जान लिया जाए तो वास्तव में लक्ष्मी हमेशा उनके घर में रहेगी, कभी कंगाली आ नहीं सकती है। तो इन बातों का ध्यान रखें और अपनी गरीबी को दूर करने के लिए, अपनी कंगाली को दूर करने के लिए हमेशा के लिए और आप एक तरह से सचेत हो जाएं और अपने जीवन में लक्ष्मी को अपने घर बुला करके और अपने जीवन को आनंदमय बनाएं। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।